अगर आप ट्रैफिक नियमों को तोड़ते हैं तो ये खबर आपके लिए है। पंजाब में एक रिपोर्ट के मुताबिक हर दिन सड़क हादसे की वजह से तेरह लोगों की जान जाती है। ऐसे में पंजाब सरकार ने ट्रैफिक नियमों को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। ट्रैफिक नियम को तोड़ने पर जुर्माना लगेगा और साथ में अगर आपने ये गलती दोबारा से की तो दूसरी बार जुर्माने की रकम दोगुनी हो जाएगी। जी हाँ, राज्य सरकार की तरफ से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि शराब पीकर गाड़ी चलाने पर तीन महीने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस निलंबित किया जा सकता है, यानी सस्पेंड हो सकता है। इसके साथ ही ध्यान दीजिएगा, इसके साथ ही नज़दीकी अस्पताल में सामुदायिक सेवा करनी होगी या एक यूनिट रक्तदान करना होगा, यानी कि आपको एक यूनिट का ब्लड भी देना पड़ सकता है। इसके साथ ही अधिसूचना में यह भी कहा गया है कि अगर कोई Traffic Rule तोड़ता है तो उसे एक रिफ्रेशर कोर्स से गुजरना होगा। इसके बाद परिवहन प्राधिकरण से सर्टिफिकेट भी लेना होगा। इतना ही नहीं, आरोपी को कम से कम 20 स्कूली बच्चों को दो घंटे तक यातायात नियम के पाठ पढ़ाने होंगे। अगर पंजाब में आप ओवर स्पीड से गाड़ी चलाते हैं तो पहले आपको हजार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। अगर आपने ये गलती दोबारा की तो फिर इसका जो जुर्माने की रकम है वो दोगुनी हो जाएगी, यानी कि दो हज़ार रुपये आपको देने पड़ेंगे। वहीं अगर शराब पीकर आप गाड़ी चलाते हैं या फिर मोबाइल पर बात करते हुए गाड़ी चलाते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना देना होगा। अगर दूसरी बार इस नियम का उल्लंघन आप करते हैं तो जुर्माने की रकम भी दोगुनी हो जाएगी। पहली बार अगर रेड लाइट आप जंप करते हैं या फिर ट्रिपल राइडिंग करते हैं, तीन लोगों को बैठाकर सवारी करते हैं तो हज़ार रुपये का जुर्माना आपको भरना होगा। अगर आपने नियम को दोबारा से तोड़ा, दोबारा से अगर आपने कानून का उल्लंघन किया तो जुर्माने की रकम फिर से दोगुनी हो जाएगी। तो पंजाब में अब से नए ट्रैफिक नियम लागू हो गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक आपको बता दें कि साल 2011 से 2020 के बीच पंजाब में छप्पन हजार नौ सौ उनसठ से अधिक सड़क हादसे हुए थे, जिनमें छियालीस हजार पाँच सौ पचास लोगों ने अपनी जान गंवाई है। ऐसे में सख्त ट्रैफिक नियम की आवश्यकता पंजाब में थी। तो ये नया नियम कितना सही है, आप हमें कमेंट में अपनी राय जरूर दें। बाकी हमारी भी आपसे अपील है कि आप ट्रैफिक नियमों का पालन करें, ये आपके और आपके चाहने वालों के हित में है। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए ABPLIVE के साथ।